आपकी स्क्रीन पर आने वाले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लें और इसके सामने आने वाले बैल आइकन को भी दबा लें जिससे कि आपको मेरी वीडियो का रेगुलर अपडेट मिलता रहे हलो गुड बॉर्निंग स्टूडेंट मैं गंबीर सर आप सभी का स्टड़ी पॉइंट गंबीर सर यूटूब चैनल में एक बार पने स्वागत करता हूं और आज हम आरार भी एलपी टेकनीशियन के लिए फिजिक्स से रिलेटर कोश्चन के बारे में डिसकस करेंगे और मैं आपको फिजिक्स के लिए 1000 कोश्चन का प्रेक्टिस सेड जिसमें मैं आपको करीब 20-25 वीडियो के अंदर ये प्रोवाइड कराऊंगा और इसमें आप जो फिजिक्स से रिलेटर जितने भी कोश्चन बनते हैं उनको आसानी से पढ़ सकते हो तो हम कोश्चन नमर किसकी काई है तो प्रकास वर्स जो होता है वो हमेशा दूरी की काई होती है प्रकास वर्स पूछे या नूरी वर्स पूछे वो हमेशा किसकी काई होती है दूरी की अगले कोश्चन पर आते हैं एंपियर मात्रक है एंपियर किसका मात्रक है तो एंपियर जो मात्रक होता है वो विद्दुदारा का मात्रक होता है अगले question पर चलते है fourth question है निम लिखित में से समय का मात्रक नहीं है यानि कि समय का मात्रक क्या नहीं है वो हमें बताना है अधी वर्स, चंद्रमा, प्रकास वर्स तो आपको एक चीज ज्यान होनी चाहिए कि जो प्रकास वर्स होता है वो हमेंसा दूरी का मात्रक होता है वो कभी भी समय का मात्रक नहीं होता है तो इसका जो समय का मात्रक नहीं होता है वो इसका आंसर क्या होगा प्रकास वर्स जो है वो समय का मात्रक नहीं होता पार्सिक पूछे, चाहे प्रकास वर्स पूछे, चाहे नूरी वर्स पूछे, यह हमेशा किस की काई होती है? दूरी की अगला question है, निमलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? यानि की इन में से जो मैच नहीं कर रहा है वह हमें बताना है डेसीवल द्वनी की प्रवलता की काई होती है सही है ये वाला सही है असु सक्ती सक्ती की काई होती है ये भी सही है समुद्री मील दूरी की काई होती है बिल्कुल सही है सेल्सियस उस्मा की काई जो गलत है क्योंकि सेल्सियस जो होता है वो हमेशा तापमान की काई होती है वो आपका मात्रक होता है ज्योती फ्लक्स तो इसका right answer क्या हो जाएगा बी option हो जाएगा ज्योती फ्लक्स का अगला question है पास्कल किसकी एकाई होती है तो पास्कल जो होता है वो एकाई होती है दाव को मापने के लिए clear सभी को तो पास्कल जो एकाई होगी वो क्या होगी रक होता है तो इसका आपका आंसर हो जाएगा जोती ती बृता का का तो option number D का सः होगा देंखो पिछले वाले question में जो पूचा था वो ल्यूमिनद फ्लकस के बारे में पूचा था और इसमें क्या पूचा है Cand Jordla तो Candlyla किसी कई यह जोती ती वृता की होती है अगला question है यंग पृतियास्टा गुडांक का ऐसा ही मात्रक क्या होता है तो यंग पृतियास्टा गुडांक जो है वो बल बटे शेत्रफ़ल होता है और बल की का ही होती है न्यूटन और शेत्रफल की होती है मीटर इस्क्वाइर तो इसका answer क्या हो जाएगा option number C right answer हो जाएगा अगला question है निमलिखित युगमों में से किन बहुतिक राश्यों के समान वेमिय सूत्र नहीं है यानि कि कौन-कौन सी बहुतिक राश्य है जिनके वेमिय सूत्र जो है वो एक समान नहीं होते तो आपको यहां देखना है first option में दे रखा है बल एभम दाव तो बल बराबर तो होता है द्रवेमान गुणा तुरण जब बल का सूत्र पढ़ता है तो क्या होता है द्रवेमान जिसे M से प्रदर्शित करेंगे और तुरण जिसे G से और दाव जो होता है दाव का formula होता है ब कि जिनके आपको विमिय सूत्र सही नहीं है वो कौन सा option होगा यह option कार्य और उर्जा के बराबर होते हैं बार के और बल के हमेशा बराबर होते हैं क्योंकि बार बराबर भी जरह बिमान गुणा तुरण होता है और आवेक और सम्वेक के भी बराबर ही होते हैं अगला question है अधिस रासी है तो हमें इस में से बताना है कि अधिस रासी कौन सी है उर्जा बलागूर सम्वेक तो देखो बलागूर और जो सम्वेक होता है वो हमेशा सदिस रासी होती है क्लियर सभी को कैसी रासी होती है सदिस तो उर्जा जो होती है वो कैसी रासी होती है अधिस रास सदिषराणौ – अगला कुछ एलए निम लिखत में से सदिषराण। कौन सी हैं सदिषराणौ दिषा carbon ओर उपस्तेट में वहीं तो में लोगी वहते हैं और mi लेकिन कि अब दिषिछ सौह चैनले मा परवमाण को नॡूर्व यह यह शिए तो दिशा नहीं होती अगला कोश्चन है पदार्थ के समवेग और वेग के अनपात को कौन सी बहुत एक राशी प्राप की जाती है तो आपको अगर आपको समवेग का फॉर्मूला याद हो तो समवेग निकालने का फॉर्मूला होता है द्रवेमान इंटू वेग यानि कि M हो जाएगा द्रवेमान इनकी बहुत जो एकाई होगी वह समवेग और वेग के अनपात क्या कहलाएगा द्रवेमान कहलाएगा अगला कोश्चन सुन्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तू की क्या चीज समान होती है जब अगर कोई वस्तू सुन्य में स्वतंत्र रूप से गिर रही है तो उसका क्यों सी रासी समान होगी उसका जो तुरण होगा वो अमेशा क्या होता है समान होता है यानि कि वो constant द्रविमान गुणा तुरण यानि कि M into A होता है और इसमें क्या पूछा है तुरण तो A बराबर क्या हो जाएगा F upon M और F हमारे पास कितना दे रखा है बल पांच न्यूटन और जो आपका द्रविमान है वो दे रखा है दो तो पांच में जब दो का भाग देंगे तो कितन आजाएगा 2.5 लेकिन तुरण की का ही क्या होती है देखो यहां पर 2.5 B option में भी है और 2.5 A में भी है तो तुरण की का ही होती है मीटर प्रतिस सेकंड स्कॉर्ण तो इसका जो राइट आंसर होगा वो A option होगा 2.5 मीटर प्रतिस सेकंड स्कॉर्ण हाँ तो student मैं आपसे एक यहां पर जो आपको मैं वीडियो अप्लोड करता रहूंगा आगे भी करता रहूंगा और यह भी वीडियो आपको मैं अप्लोड किये वो physics से related जो की काफी student की demand थी कि सर्फ physics और mathematics से related जो ALP CBT second के लिए और technician के लिए जरूर ही है उसके लिए आप वीडियो अप्लोड करो त आप भी मेरे लिए थोड़ा सा चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को share किया करो तो आगे हम next question पर चलते हैं किसी भी इस्तिर या गतिशील वस्तू की इस्तिति और दिसा में जब तक कोई परवर्तन नहीं होता तब तक उस पर कोई भा किसी लबस्ता में रहेगी तो यह किस नियम से संब्बन देते हैं न्यूटन के गति के प्रथम नियम से तो इसका right answer हो जाएगा option number a अगला है rocket किसके सिद्दांत पर कारे करता है तो rocket अमेशा समवेक सरक्षण के सिद्दांत पर कारे करता है यह बहुत ही most question है काफी time पूछे जा सकते हैं या पहले पूछे जा चुके हैं अगला question है अस्व यदि ये का एक चलना प्रारम कर दे तो एक अस्वराही के गिरने की आसंका का कारण है यानि कि गोड़ा अगर एक अचानक से चलना प्रारम कर देता है तो अस्वराही यानि कि जो गोड़े पर तो वो गसी लबस्ता में रहने का प्रयास करेगी तो यह किसके कारण होता है जड़त्व लेकिन कौन सा जड़त्व होगा इस इसती में विस्तराम जड़त्व क्योंकि गोड़ा पहले खड़ा हुआ था अब गोड़ा जो है वो एक अचानक से चलना प्रारम कर देता है अगल लिए हमने Newton के गती का पहला नियम पढ़ाता जिसे हम Newton के गती के पहले नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं तो इसका जो right answer होगा वो आपका B option होगा अगले question क्यों चलते हैं बल का गोड़न फल है इसमें पूछाए आप से कि बल का जो गोड़न फल है वो क्या होता है त option द्रवमान और तुरण का जो गोड़न फल होता है वो बल कहलाता है अगला question है सरीर का वजन अब इसमें पूछाए कि सरीर का वजन कहां पर आदिक्तम होता ही तो यह statement आपको चारों पढ़ने तो पहला है प्रत्वी की सत्वे पर सभी जगे एक सम्मान होता है तो यह गलत होता है वो change होता रहता है इस प्रकार से जो आपका जो बजन होगा सरीर का वो भी change होता रहेगा द्रवों पर अधिक्तम होता है तो द्रवों पर अधिक्तम किसलिए होता है क्योंकि द्रवों पर गुरुतिय तोरण यानिकि जी का मान भी क्या होता है अधिक होता है जबकि की भूमत दे रेखा कि अगर बात की जाए तो वहां पर जी कमान कम होता है तो द्रूबों पर क्या रहेगा अधिकतम रहेगा जबकि जो आपकी भूमत दे रेखा है उस पर जी कमान क्या रहेगा कम रहेगा तो जहां पर जी कमान ज्यादा है वहां पर बार भी अधिक होगा और जहाँ पर G कमान कम है, वहाँ पर बाहर भी कम होगा, तो इसका राइट आमसर क्या होगा, आपका B option, कि द्रुबों पर अधिक्तम होता है, अगले question की ओर चलते हैं, किसी मनुस्य का बाहर प्रत्वी पर यदी 600 Newton है, प्रत्वी पर जो बाहर 600 Newton है, तो चंद्रमा पर क्या ह होता है, अगर प्रत्वी पर 600 है, तो चंद्रमा पर कितना रह जाएगा, 100 Newton, इसका जो राइट आमसर होगा, 23 का, वह आपका हो जाएगा, option number D, clear सभी को, अगला question है, प्रत्वी की सते पर किसी का बाहर 29.4 Newton है, आपको बाहर का formula पता है, W बराबर M into G होता है, तो यहाँ पर M into A भी लिख सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, जो आपका बाहर है, वो कितना दे रखा है, 29.4, आपके G का मान क्या होगा, 9.8, M का मान आपको पता नहीं, तो multiply कर दो, तो इसमें क्या करोगे, 29.4 में किसका बाहर दे देंगे, 9.8 का, जब आप बाहर दोगे, तो यह कित चलते हैं, एक अंत्रिक च्यात्री, प्रत्वी की तुलना में चंद्रतल पर अधिक उची छलांग लगा सकता है, क्या करण है, कि प्रत्वी की तुलना में वो चंद्रमा पर जादा उची छलांग लगा सकता है, तो चंद्रमा पर गुरुतिये तुरन का मान जो होता है, व और वहां पर बजन भी क्या रहता है कम रहता है तो वहां पर जो आपका आंसर हो जाएगा इस question का कि वह अधिक उची चलांग क्यों लगा सकता है क्योंकि चंद्रमा पर गुर्त्वा कर्षण बलका जो मान है वो प्रत्वी की तुलना में अत्यल्प होता है यानि कि बहुत कम होता है अगले question पर चलते तो इससे आगे में आपको बता देता हूं कि इसमें हम पचास question का practice set करेंगे और प्रते एक वीडियो में मैं आपको पचास question physics के बताऊंगा और मेरा target है कि मैं एक 1000 question से रिलेट जो भी आपके लिए ALP के लिए CBT जो आपका technician का जो पार्ट है उसम के लिए भी आपको ये फायदे मंद रहेंगे और प्लीज जन्होंने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हुँग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके फ्रेंड वगरा को भी वीडियो सेयर किया करें जसे कि वो भी इसको आज़ानी से बढ़ सकें और अगल किलोग्राम राजी यह निकि दरववान कितना दे रखाए एक और गुर्तिय तरण का मान क्या होता है परसी पर 9.8 तो इसका मल्टिप्लाइ करेंगे तो बाहर कितना हो गया बज़न कितना हो गया 9.8 लेकिन किस में होगा न्यूटन में होगा क्लियर सभी को अगले कोश्चन क और चलते जड़तो आगूर वाग कोड़न यह तौरण का गड़न फल क्या होता है जड़तो आगूर और कोड़न यह तौरण जो होता है उसका जो गड़न फल होगा वो आपका कहलाता है टॉर्क जिसे आप हिंदी में बोलते हो बल आगूर टॉर्क को हिंदी में क्या बोलते ह हो बल आगूर बल आगूर जो होता है वो जड़ा तो आगूर यानि की जे जैसे आप मुम्मेंट ओफ इनर्शिया कहते हो और कोड़ी है तोरंड यानि की अल्फा इन दोनों का क्या होता है गुड़न फल होता है क्लियर तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्सन नंबर बी होगा क्लियर यहां तक सभी को समझ भा रहा है न यहां को कोश्चन नंबर ट्वंटी एट है कि जलके आयतन में क्या परवर्तन होगा यदि तापमान जो है वो 9 डिग्री सेंटीग्रेट से 3 डिग्री सेंटीग्रेट कर दिया जाए तो इस कोश्चन को बताने से पहले म आपको एक और चीज बता देता हूं कि कई बार ये भी पूछ लेता है कि जलका जो गनत्व होता है वो किस ताप पर सबसे अधिक होता है तो जलका गनत्व सबसे आदा चार डिग्री सेंटीग्रेट पर होता है और गनत्व बराबर होता है जरवमान बठे आयतन यानि कि ज से जरेंमेरिश हमने क्या किया है घटाए तो इससमें आप से पूछा है कि आयतन मे क्या परवर्तन होगा तो आयतन पहले तो क्या होगा घटेगा और बाद में क्या होने लग जाएगा बढ़ने लग जाएगा क्योकि जब हम बात कर रहे हैं कि 9 से अगर हम दीरे दीरे कम होते हुआ रहे हैं तो आ है कि इस import घारे और यहां पर चार की बात की जाती है तो इस पर गनत तो सबसे जादा होता है और गनत जादा होगा इसका मतलब आयतन जो वो सबसे कम होगा और फिर हम 4 चर से और 0 की तरफ जाएंगे तो जो गनत्तु है वो क्या होने लग जाता है गटने लग जाएगा और गनत्तु जब गटेगा इसका अंसर क्या होगा कि आयतन पहले गटेगा और बाद में बढ़ेगा अगला कोश्चन है एक बीकर में पानी पर बर्फ तेर रही है जब बर्फ पूंडता है पिगल जाएगी तो बीकर में पानी का तल क्या होगा तो अगर हमें कह रहा है कि पानी पर बर्फ तेर रही है और बर्फ जब पूंड तो बीकर्व में पानी का तल क्या होगा तो बीकर्व के में जो पानी होगा उसके तल पर कोई प्रबाव नहीं रहेगा यानिकि वह उतना का उतना ही रहेगा तो इसका रायट आंसर होगा उतना ही रहेगा अगला कोश्चन है जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल तूट जाती है इसका कारण क्या है देखो इसमें ये भी पूच लेता है कई बार कि अगर बर्फ को अगर जमा दिया जाए यानि कि पानी को अगर हम क्या करें ठंडा करें तो बर्फ बन जाएगी और बर्फ बनेगी तो उसके आयतन पर क्या प यानिए कि जू जएधा जगेघती है उसका गनत्व क्या हो जाएगा कम लेकिन अगर पानी का पूस्ता कि पानी का आयतन क्या रहता है तो पानी का आइतन बर्फ की तुलना में यहां पर देखो अब मझें बर्फ मैं जो था वह कम रहेगा क्योंकि बर्फ जो है वो ज्यादा जगे गेरती है और अब इसमें जो आप से पूछा है उसके बारे में डिसक्स करते हैं कि जब किसी बोतल में पानी बरा जाता है तो उसे जम ने दिया जाए तो बोतल तूट जाती है क्यों क्योंकि बोतल जो होगी उसके बाहर का आपमान अंदर से ज्यादा होता है बोतल हमांग पर चुड़ती है पानी जमने पर फैलता है पानी गर्म करने पर फैलता है तो इसका आपको ज्यान रखना है कि यह जो कोश्चन है इसका आंसर होगा कि पानी जो है वो जमने पर फैलता है मैं अभी आपको बताया था कि पानी जब जमेगा यानि कि जब बर्फ बनेगी तो वो फैलता है फैलता है इसका मतलब उसका आयतन बढ़ेगा और उसका घनत्व क्या होगा कम होगा और पानी जो है उसका आयतन क्या रहता है कम रहता है और उसका घनत्व क्या रहेगा ज्यादा रहेगा सड़क पर चलने की अप्यक्षा बर्फ पर चलना कठुन क्यों? कूर्ण क्या होता है? क्योंकि वर्फ में सड़क की अप्यक्षा घरसन बल होता है, उसी की वजए से तो हम अगर कोई ब्रेक बगयर लगाते हैं, हम चलते हैं तो आसानी से चल लेते हैं च bold क्वेक्त करते तो वहाँ पर गर्शन बल का मान क्या होता है यह ठीक्षन जो होता है सून सत्रों होता है लेकिन थे लेकर हम daha बात करें कि जो आपकी सड़क होती है इसमें गर्शन बल क्या होता है तो आप अधिक ї Democrat जो बर्फर चलना आसान नहीं होता अगला कोश्चन है एक नदी में चलता हुआ जाज समुद्र में आता है तब क्या होगा यानि कि यदि कोई जाज नदी में चल रहा है और अचानक से वो से समुद्र में आना पड़ जाए तो उसका इससर थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा क्य पानी में जैसे ही नमक मिलाया जाएगा तो उसके गनत पर क्या प्रवाब पड़ेगा जैसे खारे पानी का जो गनत होता है वो क्या हो जाएगा अधिक हो जाएगा अगला कोश्चन है लोहे की कील पारे में क्यों तेरती है जब कि ये पानी में डूब जाती है लोहे की जो कील होती है वो पानी में पारे में तेरती है जब कि पानी में डूब जाती है तो इस question में जब हम देख रहे हैं कि कोई भी वस्तु जो तैरती है वो अगर किसी भी चीज पर तैर रही है तो उसके लिए उसका गनत्व क्या होना चाहिए तो यहीं से इसका question बन जाता है कि लोहे की कील पाने में तैरती है जब कि पानी में डूब जाती है तो पानी में जब डूबती है इसका मतलब वो खुद भारी है और उसका गनत्व जो होगा उससे कैसा होगा लोई का जो गनत्व है वो पानी से अधिक होता है तथा पारे से क्या होता है कम होता है इसलिए लोई की किल जो है वो पारे पर तो तेरती है जब कि पानी में डूब जाती है अगला question है पानी का गनत्व अधिक्तम होता है यानि कि पानी का जो गनत्व है वो सबसे आदा किस temperature पर होता है अभी मैंने last 2-3-4 question पहले बताया था कि पानी का गनत्व अमेशा 4 degree centigrade पर सबसे अधिक होता है clear सबी को अगला question है वस्तू की मात्रा बदलने पर अपरवर्तित रहता है अभी बताये था मैंने आपको कि कौन सी रासी होती है जो वस्तू की मात्रा चेंज होने पर परवर्तित नहीं होती तो वो उसका गनत्व होता है गनत्व के मान में कभी भी उस वस्तू के मात्रा बदल नहीं पड़ता अगला question आपका है कि समुद्र में प्लवन करते समय आइस वर्क का यानि कि बर्फ के टुकडे का कितना बाग समुद्र की सतय से उपर रहता है तो समुद्र की सतय से जो बाग उपर रहता है वो reality में one upon nine होता है अगला question है बर्फ के दो टुकडों को आपस में दवाने पर टुकडे आपस में चिपक जाते हैं क्यों चिपक जाते हैं क्योंकि देको जब हम बर्फ के टुकडों की बात करें और अगर उन्हें एक दूसरी के साथ में टच किया जाए तो वो दोनों क्यों चिपक जाते हैं क् दाव अधिक होने पर बर्फ का जो गलनांग कोका वो क्या हो जाएगा घट जाएगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option नमर एक अगला question है हवाई जाज से यात्रा करते समय पैन से स्याही निकलने लगती है देखो जैसे जैसे हम उपर की तरफ जाते हैं तो वायू मंडल यह दाव का मान जो है उपर जाने पर क्या होता है दाव का मान घटता है और दाव घटेगा और उसके अंदर जो स्याही वरी होई है पैन के अंदर वहाँ पर दाव क्या रहेगा अधिक रहेगा और कोई भी चीज अधिक से कहा की और चलती है निमनी की और उच से निमनी की होगा यह option इसका right answer है clear सभी को और मैं जहां तक जो आपको लग रहा है कि खाफी अच्छे question आपके लिए provide करा रहा हूँ और हो सकता है अगला question है उचाही की जगहों पर पानी 100 degree centigrade के नीचे तापमान पर क्यों बलता है यानि कि जैसे जैसे हम उपर की ओर जाते हैं तो पानी 100 degree centigrade से भी कम ताप पर उबलने लग जाता है क्योंकि जब उपर की तरफ जाते हैं तो वायू मंडली अदाब कमान क्या होने लग जाता है और वायू मंदलिय दाव कम होगा तो उसका जो उबलने का बिंदू या फिर आप बोल सकते हो कि उसका कुथनांक जो है वो दीरे दीरे कम होने लग जाएगा क्लियर अगले कोश्चन पर चलते हैं साबुन के बुलबुले के अंदर का दाव क्या होगा तो साबुन के बुलबुले का जो अंदर का दाव होता है वो वायू मंदलिय दाव से भी अधिक होता है यानि कि ये कोई साबुन का बुलबुला है और इसके अंदर जो दाव होगा उसका मान बाहर के दाव से भी क्या रहता है अधिक रहता है अगला कोश्चन है वायू दाब मापी की रीडिंग में अचानक गरावट इस बात का संकेत है कि मौसम यानि कि वायू मंदलिय दाब मापी के लिए आप बैरो मीटर काम में लेते हो यह भी question बन जाता है कि वाई मंडलिय दाप को किसके द्वारा मापा जाता है तो इसका answer हो जाता है बैरोमीटर यदि इसकी reading अचानक से गिर जाए तो अचानक से अगर इसकी reading गिरेगी तो इसका जो संकेत होगा वो किसका होगा तूफान आने का clear सभी को तो इसका answer क्या हो जाएगा आपका option no D अगला question है pressur como car में कहाना जल्दी पकता है क्योंकि pressure como car में आझा जाता है यानिकि जो रभ अगर बढ़े वहाँ पटव बढ़ता है तो क्तनांग कि हो जाता है घट जाता है लेकिन अम जब उल्टा पढ़ते हैं वहाँ पर जब अपकर की तरफ जाते apprehender धारते तो दाब कमान YU में उपर जाके फट जाते हैं क्यों फट जाते हैं क्योंकि देखोch ये सपोँज गुब बारा है और अगर हम ऊपर की तरफ जारहें तो YU मंटली है दाब प्रेशर का मान उपर की तरफ जाने पर क्या हो जाता है घट जाता है और इसके अंदर जो वायू वरी हुई है वो उच्छ दाव की वरी हुई है तो दाव कैसे जाएगा उच्छ से निम्न की ओर यानि कि जो अंदर का जो दाव होगा वो बाहर की ओर निकल जाएगा clear सभी को इस प्रकार से जो गुब बारा है वो क्या हो जाता है फट जाता है clear तो इसका जो आपका right answer है वो क्या है कि जो आपका वायू दाव है वो उपर जाने पर घट जाता है तो 43 जो question है उसका right answer हो का option number D अगला question है सूर्य में निरंतर उर्जा का सरजन किस कारण होता है यानि कि सूर्य में निरंतर उर्जा जो होती है वो बनती रहती है और वो प्रत्वी पर खूब मात्रा में उसमी उर्जा का संचरण करता रहता है तो इसका answer होता है नाव किये sun lane के कारण अगला कोशन है अभी भरी गड़ी में कौन सी उर्जा होती है तो गड़ी में हम चावी बर रहे हैं तो उसमें हमेशा potential energy जिसे हम क्या कहते हैं इस्तितिज उर्जा होती है कौन सी उर्जा होती है इस्तितिज उर्जा अगला कोशन है जब हम रवड के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार जो है वो परवर्थित हो जाता है ऐसे पदार्त में क्या पाये जाता है यानि कि कौन सी उर्जा उसमें उपस्तित होती है तो इसमें हमेशा जब अगर किसी वस्तु की इस्तिती में परवर्थन हो रहा है तो कौन सी उर्जा होगी इस्तित उर्जा होगी अगला कोशन है निम्न लिखित में से किसमें गतिज उर्जा नहीं है चली हुई गोली में हमेशा गतिज उर्जा होती है लेकिन अगर पूस्ता की गोड़े दबाने पर कौन स इसमें पानी बरा हुआ है तो तब तक यह पानी इसके अंदर है तो इसमें इस्तिते जूर्जा होगी लेकिन अगर इसमें अगर हम तूटी लगा देते हैं टैप लगा देते हैं और इसमें इसे पानी अगर नीचे की तरफ आ रहा है तो उसमें गते जूर्जा होगी क्लियर अगला है चलता हुआ अथोड़ा तो अथोड़े में भी गते जूर्जा होती है यानि कि अगर आप अथोड़े को चलाने के लिए जब उसे उपर क्यों रूठाओगे तो उसमें इस्तिते जूर्जा होगी लेकिन जब बापस उसे किसी कील पर या किसी भी वस्तू पर डालोगे तो उसमें गते जूर्जा होगी अगला है खीचा हुआ धनुस तो धनुस में अगर हम कहें कि जो धनुस होता है अगर उसमें आप पीछे की तरफ तीर को खीच जा रहे हो आप उसकी इस्तिती को चेंज कर रहे हो तो उसमें इस्तिती जूर्जा होती है लेकिन यदि उसमें से तीर को छोड़ा जा रहा है तो तो उसमें गते जूर्जा होती है, आपको ध्यान रखना है, मैंने इसमें एक ही question के अंदर आपको 5-6 question के बारे में बता दिया है, अगले question की ओर चलते हैं, जब एक वस्तु की गती दुगनी हो जाती है, तो उसकी गते जूर्जा क्या होगी, तो गते जूर्जा निकालने का सूत्र होता है, एक बरावर एक बटे दो, एम वी स्क्वेर, गते जूर्जा का सूत्र क्या होता है, एक बटे दो, एम वी स्क्वेर, लेकिन यहाँ पर हमें क्या का है, कि वस्तु की गती दुगनी कर दी जाए, यानि कि वेक को दुगना कर दिया जाएगा, तो गते जूर् का ना तो सरजन किया जा सकता है और ना ही विनास तो ऐसा कौन सा नियम है जो इसके बारे में बताता है तो वो होता है उर्जा संरक्षण का नियम ना उर्जा को सरजन किया जा सकता है और ना ही उसे नश्ट किया जा सकता है क्लियर सभी को अगला question है cycle चलाने वाला mode लेते समय क्यों जोगता है जिसे ये कोई व्यक्ति cycle चला रहा है और वो mode लेता है हमेशा वो केंदर की और जोगता है क्यों जोगता है केंदर की और तेको इसमें आपको option दे रखें cycle और आदमी की कती समान होनी चाहिए वरना cycle फिसल जाएगे गलत है कोई जरूरी नहीं है वह जगता है ताकि गुरुत केंदर आदार के अंदर बना रहे और वह उसे गिरने से बचाए बिल्कुल सही है वह जोगता है ताकि वक्र मार्क पर चलने के लिए पईयों पर दवाब डाला जा सके बिल्कुल गलत है वह जोगता है ताकि वक्र को वो अभी केंद्रियबल कारे करता है अब को मैं ये कोशन और भी बताऊंगा इसी के अंदर कि जब अगर वो साइकल चला रहा है तो उस पर कौन सा बल काम करता है अभी केंद्रियबल जब अगर वो किसी मोड पर गोम रहा है लेकिन अगर यही question ऐसे होता कि अगर वो four wheeler गाड़ी चला रहा है तो वो बाहर की ओर क्यों जुखता है तो जब four wheeler गाड़ी की बात की जाती है तो उस पर up kendriable कारे करता है और up kendriable का मतलब होता है बाहर की ओर तो इस अब four wheeler के अगर question आएगा तो कौन सा बल काम करेगा आप गेंद्रिय और अगर cycle की बात करेगा तो कौन सा होगा अभी गेंद्रिय बल clear अब आपके लिए जो अगला question है वो एक quiz के रूप में और उस question का answer आपको मुझे इस video के अगली video में मैं आपको बता ही दूँगा लेकिन आप इस video के बाद में जब आप comment box में इस question का answer बता सकते हो कि दूज से cream निकालने में कौन सा बल लगता है दूज से जब cream निकाला जाता है तो उसमें कौन सा बल लगता है clear सभी को और आज की जो video आपको अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे facebook पर whatsapp पर ज़्यादा से ज़्यादा share करें क्योंकि अब मैं आपको आरार भी जो technician के लिए जो exam होगा और जिन्हों लड़कों ने physics trade को select किया है उनके लिए यहाँ पर physics related matter के लिए मैं करीब 2000 हो सकता है अभी तो मैं 1000 question नहीं डालू लेकिन exam जैसे आ जाएगा तो मैं 2000 तक भी उस physics related question को पहुचा सकता हूँ और आप घर बेटे अपनी तयारी क कर सकते हो तो प्लीज जन्होंने चैनल को subscribe नहीं किया है वो चैनल को subscribe कर ले और जिनको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो वो प्लीज आप वीडियो को like and share जरूर किया करें तो thank you for watching my video